दोस्तों, अगर आप mutual fund में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यहाँ पर प्राइमरी बैंक, जिसे अन्य नामों से भी जाना जाता है जैसे डिफ़ॉल्ट बैंक या फिर पे आउट बैंक, इसका रोल बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि आज आपने इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया और आपका गोल अगर लॉन्ग टर्म के लिए है 20 साल 25 साल, तो 20 साल 25 साल बाद आपका वो पैसा जो कि mutual fund में इन्वेस्टमेंट था, जब आप रिडीम करेंगे यानी पैसा निकालेंगे तो उसी BANK ACCOUNT में क्रेडिट किया जाएगा जो कि आपका प्राइमरी या फिर डिफ़ॉल्ट या फिर पे आउट बैंक के तौर पर सेव होगा। अब बहुत बार कंडीशन में ऐसा होता है कि कोई रिटेल इन्वेस्टर है जो कि इन्वेस्टमेंट तो स्टार्ट किया उसी प्राइमरी बैंक से, लेकिन कुछ समय बाद वो बैंक उसका बंद हो गया या फिर आईएफएससी कोड चेंज हो गया ब्रांच ट्रांसफर होने की कंडीशन में, या फिर खुद उसने BANK ACCOUNT को बंद करवा दिया या फिर बैंक ही बंद हो गया। उस कंडीशन में उसे अपने प्राइमरी पे आउट बैंक या फिर जो उनका डिफ़ॉल्ट बैंक है उसको चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है। अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल आता है कि क्या ये चीज़ें हम लोग ऑनलाइन कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए लिमिटेशन ये है कि अगर आपका कॉर्पस 10 लाख से बड़ा हो चुका है तो आप ये प्रक्रिया ऑनलाइन नहीं कर पाएंगे। उस कंडीशन में आपको आरटीए के ऑफिस में जाकर के एक फिजिकल फॉर्म सबमिट करना होगा, उसके बाद ही आपका BANK ACCOUNT change हो पाएगा। लेकिन अगर आपके कॉर्पस की वैल्यू 10 लाख से कम है तो ये प्रक्रिया आप घर बैठे ऑनलाइन एक क्लिक के माध्यम से कर सकते हैं। इसके लिए दो तीन रास्ते हैं। पहला और सेंट्रलाइज्ड जो तरीका है, MF CENTRAL के माध्यम से आप एक क्लिक के माध्यम से अपने सारे mutual fund में एक ही बार में जो पूरा आ, सभी फोलियो में BANK ACCOUNT को अपडेट कर सकते हैं, यानी कि चेंज कर सकते हैं। अब MF CENTRAL जो है वो दो जो हमारे देश में सबसे बड़े रजिस्ट्रार हैं, पहला KFINTECH और दूसरा CAMS, इनके ज्वाइंट वेंचर से ये बना हुआ है। यानी कि जब भी आप MF CENTRAL पर बैंक चेंज करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट करेंगे तो ये एप्लीकेशन KFINTECH के पास भी जाएगा और CAMS के पास भी जाएगा। कई बार ये देखा गया है कि KFINTECH या फिर CAMS में से किसी भी आरटीए, ये दोनों आरटीए के नाम से जाने जाते हैं, जाने जाते हैं, यानी कि रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफर एजेंट, अगर इन दोनों आरटीए में से किसी भी आरटीए पर कोई प्रॉब्लम चल रही होगी तो आपका वो वाला mutual fund में बैंक चेंज करने का रिक्वेस्ट जो कि इस पर्टिकुलर आरटीए से एसोसिएटेड होगा वो ऑटोमेटिक रिजेक्ट हो जाएगा। जैसे ही आप फॉर्म सबमिट करेंगे तुरंत वो रिजेक्टेड दिखाने लगेगा MF CENTRAL पर। तो पहला तो तरीका ये है कि आप MF CENTRAL से सेंट्रलाइज तरीके से के, KFINTECH और CAMS से एसोसिएटेड सारे mutual fund में एक साथ चेंज कर दें। लेकिन अगर इस प्रकार की कोई प्रॉब्लम चल रही है जिसकी वजह से CAMS से एसोसिएटेड सारे अगर आपके service request तुरंत रिजेक्ट हो जा रहे हैं तो उस कंडीशन में दूसरा तरीका यह है कि आप MF CENTRAL से तो service request जनरेट कर दीजिए, इससे KFINTECH वाला तो आपका हो जाएगा, उसके बाद से CAMS के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के आप CAMS से एसोसिएटेड जितने भी mutual fund हैं उनके BANK ACCOUNT को घर बैठे एक क्लिक के माध्यम से चेंज कर सकते हैं। ये सारे वीडियो का लिंक आपको एक प्लेलिस्ट के माध्यम से इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जरूर चेक कर लीजिएगा, ठीक है।
अब दूसरी समस्या ये आती है कि CAMS के वेबसाइट पर जब आप जाएंगे तो वहाँ पर ये बताया गया है कि अलग-अलग एएमसी जो है उनके लिए एक जो आपका पूरा उस एएमसी के साथ जो पूरा कॉर्पस होगा उसका एक लिमिट तय किया गया है। जैसे कि बहुत सारे एएमसीज के लिए जो लिमिट तय किया गया है कि आपका जो उसका पूरा वैल्यूएशन होना चाहिए वो डेढ़ लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। दूसरा तरीका, और बहुत सारे ऐसे भी mutual fund हैं जैसे बंधन हो गया, इसके लिए ये लिमिट जो है वो दो लाख की है, ठीक है। और इसके साथ ही साथ अगर पराग पारिख की बात करें तो इसका लिमिट जो है वो पाँच लाख का है। तो अलग-अलग एएमसी का अलग-अलग लिमिट है। अब यहाँ पर जब आप CAMS की ऑफिशियल वेबसाइट पर लॉगिन होने के बाद से इस प्रकार से स्क्रीन आपके सामने आ जाएगा। उसके बाद से यहाँ पर जब आप बैंक चेंज करने के लिए एएमसी को सेलेक्ट करेंगे तो वही एएमसी शो करेगा जो कि उस क्राइटेरिया के अंदर होगा, मतलब कि जो लिमिट है मैक्सिमम लिमिट वैल्यूएशन की उसके अंदर होगा, वही आपका शो करेगा यहाँ पर चेंज करने के लिए। जैसे देखिए एक रिटेल इन्वेस्टर का मैं यहाँ पर बैंक चेंज करने के लिए प्रोसेस कर रहा हूँ तो यहाँ पर उनका HDFC mutual fund यहाँ पर शो ही नहीं कर रहा है, जबकि HDFC mutual fund जो है वो CAMS से एसोसिएटेड है और CAMS के वेबसाइट पर HDFC mutual fund में BANK ACCOUNT CHANGE करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है। इसका रीज़न ही ये है कि इनके इस फोलियो में, मतलब कि इनके जो HDFC AMC के साथ जो इनका पूरा वैल्यूएशन है वो डेढ़ लाख को क्रॉस कर चुका है, जबकि लिमिट मैक्सिमम कितनी थी HDFC bank की, वो डेढ़ लाख की थी। इसी वजह से यहाँ पर देखिए और सारे एएमसी तो इनका शो कर रहा है लेकिन HDFC इनका शो नहीं कर रहा है। अब इसका क्या तरीका है इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए इसके दो रास्ते हो सकते हैं, या तो आप जो डेढ़ लाख की लिमिट है इसको या तो आप करिए कि आप अपना कॉर्पस जो है उसको कम करिए, मतलब कि पैसे आप रिडीम करके डेढ़ लाख तक ले आइए, उसके बाद से आप ऑनलाइन प्रक्रिया यहाँ से कर सकते हैं BANK ACCOUNT CHANGE करने के लिए। पहला तरीका ये हो गया अगर आप CAMS के थ्रू ही करना चाहते हैं तो, ठीक है। और दूसरा तरीका ये हो सकता है कि आप mutual fund AMC यानी HDFC mutual fund के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के ये प्रक्रिया आप ऑनलाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो चूंकि जो रिटेल इन्वेस्टर हैं वो अपने पैसे को रिडीम नहीं करना चाहते हैं और इनका जो कॉर्पस है, वैल्यूएशन है HDFC में, वो डेढ़ लाख से ज़्यादा हो चुका है, इस वजह से इनकी मजबूरी है कि CAMS के माध्यम से ये अपने BANK ACCOUNT को इस HDFC mutual fund में चेंज नहीं कर पाएंगे। तो HDFC के mutual fund के ऑफिशियल वेबसाइट पर चल करके हमें इनको चेंज करना होगा। चलिए पूरे प्रोसेस को देखेंगे, ऑनलाइन स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे, अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं FinoBit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे HDFC mutual fund के ऑफिशियल वेबसाइट पर हम लोग आ चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक लिंक दिया गया है लॉगिन का, इसी पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं, यहाँ पर दो ड्रॉप डाउन मेनू ओपन होंगे, पहला इन्वेस्टर के लिए और दूसरा डिस्ट्रीब्यूटर के लिए। तो चूंकि आप इन्वेस्टर हैं तो इन्वेस्टर वाले पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। अगर आप इस वेबसाइट पर पहली बार विजिट करेंगे या फिर H D F C mutual fund में अगर आपका अकाउंट नहीं क्रिएट हुआ रहेगा तो उस कंडीशन में आपको पहले साइन अप करना पड़ेगा, अपना यूजर आईडी क्रिएट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर लिंक दिया गया है, सिंपल प्रोसेस है, इस पर क्लिक करके आप अपना यूजर आईडी क्रिएट कर सकते हैं। यूजर आईडी क्रिएट करने के बाद से आपको लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पर आप अपना यूजर आईडी डालेंगे, उसके बाद से यहाँ पर पासवर्ड डालेंगे और लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जो भी मोबाइल नंबर आपका रजिस्टर्ड होगा उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी से आप वैलिडेट करने के बाद से आप इसमें फाइनली लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद से कुछ इस प्रकार से डैशबोर्ड आपके सामने आ जाएगा। ऊपर आपको बहुत सारे मेनूज के ऑप्शन दिखेंगे, जैसे डैशबोर्ड हो गया, पोर्टफोलियो हो गया, ट्रांजैक्शन हो गया, सिस्टमेटिक कॉर्नर हो गया, स्टेटमेंट्स हो गया। और यहाँ पर जब आप जाएंगे तो यहाँ पर देखिए आपका नाम शो करेगा और साथ ही साथ एक ड्रॉप डाउन मेनू दिया गया है। इस ड्रॉप डाउन मेनू पर सिंपली आपको क्लिक करना है। उसके बाद से पहला ऑप्शन देखिए माई प्रोफाइल का दिया गया है, इस पर सिंपली आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद से आपके पर्सनल डिटेल यहाँ पर शो होने लगेंगे। यहाँ पर देखिए इन्वेस्टर डिटेल यहाँ पर दिया गया है, दूसरा दिया गया है फोलियो डिटेल्स। तो सिंपली आपको इसी फोलियो डिटेल पर क्लिक करना है। अब जिस भी फोलियो नंबर में आप BANK ACCOUNT को अपडेट या फिर चेंज करना चाहते हैं उस फोलियो को यहाँ से आपको सेलेक्ट करना होगा। सारे फोलियो आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, जिस भी फोलियो में आपको चेंज करना है उस सिंपली फोलियो पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद से नीचे आप स्क्रॉल डाउन होंगे तो यहाँ पर देखिए पे आउट बैंक डिटेल के बारे में आपको जानकारी दी गई है। तो आपका जो डिफ़ॉल्ट बैंक, जिसे पे आउट बैंक भी बोलते हैं या फिर प्राइमरी बैंक भी बोलते हैं, उसके सारे डिटेल यहाँ पर शो हो रहे होंगे। अब चूंकि आपको इसे बदलना है तो यहाँ पर एक लिंक दिया गया है ऐड न्यू बैंक, सिंपली इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद से देखिए यहाँ पर जो नया बैंक डिटेल आप ऐड करना चाहते हैं, यहाँ पर सबसे पहले आप आईएफएससी कोड डालेंगे, ठीक है। उसके बाद से जैसे ही आप आईएफएससी कोड डालेंगे, बैंक नेम, ब्रांच लोकेशन और ब्रांच सिटी, ये अपने आप ऑटोमेटिक फेच होकर के आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद से यहाँ पर आप अपना अकाउंट नंबर डालेंगे और अकाउंट नंबर को फिर से यहाँ पर रीटाइप करेंगे और चेक बॉक्स पर आपको टिक करना होगा। यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि ये आईएमपीएस थ्रू आपके BANK ACCOUNT में जो नया BANK ACCOUNT आप ऐड करेंगे उसमें एक रुपया क्रेडिट करेंगे उसको वैलिडेट करने के लिए, ठीक है। और उसके बाद से देखिए यहाँ पर मांगा जा रहा है अपलोड ओल्ड बैंक प्रूफ। तो यहाँ पर आपको पुराना जो BANK ACCOUNT है उसका जो कैंसिल चेक होता है वो यहाँ पर चूज फाइल दिया गया है, इस पर क्लिक करके आपको अपलोड करना होगा। उसके बाद से टर्म्स एंड कंडीशन को यहाँ पर एक्सेप्ट करना होगा और उसके बाद से वैलिडेट बटन पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद से एक पॉपअप मैसेज जनरेट होगा, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, your request to add new bank to folio number this is sent successfully, it will take up to seven working days to verify and update a new bank with your folio, ठीक है। यानी कि आपका नया BANK ACCOUNT ऐड करने के लिए जो रिक्वेस्ट है वो सबमिट हो चुका है और आने वाले सात वर्किंग डे में इसको वेरीफाई किया जाएगा और अगर सब कुछ सही रहा तो आपका नया BANK ACCOUNT आपके फोलियो के साथ ऐड कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद से आपको ओके पर क्लिक कर देना है।
दोस्तों, रिक्वेस्ट सबमिट करने के विद इन वन आवर एक message H D F C mutual fund की तरफ से रिसीव हुआ है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, your request for change of default bank mandate in folio this has been processed, a confirmation will be sent to you shortly. यानी जो हमने रिक्वेस्ट ऑनलाइन सबमिट किया था H D F C mutual fund के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के, वो प्रोसेस कर दिया गया है। अब चलिए ऑफिशियल वेबसाइट पर चल करके एक बार कंफर्म कर लेते हैं कि क्या वहां पर बैंक डिटेल अपडेट हुआ है या नहीं। दोस्तों, यहां पर आप देख सकते हैं पे आउट बैंक डिटेल में पहला बैंक यहां पर शो कर रहा है और दूसरा बैंक यहां पर शो कर रहा है। अभी जो हमने बैंक ऐड किया था उसको डिफ़ॉल्ट हमने सेट किया था, वो डिफ़ॉल्ट यहाँ पर सेट हो चुका है। साथ ही साथ यहाँ पर उसके सारे डिटेल अपडेट हो चुके हैं। अगर आप दूसरे BANK ACCOUNT को, जो कि पहले यहाँ पर ऐड था, इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो पहले वाले बैंक के सारे डिटेल यहाँ पर ओपन होकर के आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए आपके लिए एक लिंक दिया गया है, क्लिक टू डिलीट बैंक। अगर आप पुराने वाले बैंक को डिलीट करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके आप डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप इसको डिफ़ॉल्ट बैंक बनाना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे तो डिफ़ॉल्ट बैंक ये बन जाएगा, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, अगर डिलीट करना होगा तो इस पर क्लिक करके आप डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। और अभी जो हमने बैंक ऐड किया था वो डिफ़ॉल्ट बैंक हो चुका है, यानी जब भी अब आप रिडीम करेंगे तो इसी नए BANK ACCOUNT में आपका पैसा क्रेडिट किया जाएगा। दोस्तों, ये पूरा कंप्लीट प्रोसेस है कि किस तरीके से आप ऑनलाइन घर बैठे एक क्लिक के माध्यम से अपने पे आउट बैंक को चेंज कर सकते हैं। साथ ही साथ पे आउट बैंक चेंज से रिलेटेड जितने भी आपके मन में डाउट होंगे, एक डेडिकेटेड प्लेलिस्ट में सारे डाउट्स पर डेडिकेटेड वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।